अलग सान जब यह किंग बनता है तैस्ट इस विल्टान बनता है तो यह अपना नाम रखता है क्यासुद दीन बल्बन क्यासुद दीन बल्बन काफी बुड़ा हो चुका था जब वो राजा बनता है इसका एक्चियल नेम औरिशनल नेम था यह भी एक बार एक्जाम में पूछा हुआ है इसका असन निम्त बहा उद्दीन जब यह इसके पास यहां पी एम काता सारा अड्मिस्टेशन कर रहा था तो इसको बहुत मुश्किल नहीं हुआ देली के तक तो बैठने पे बट इसके वक्त में प्रॉब्लम यह रही कि तब तक जो 20 साल का पिरेट कर रहा था इसमें वह जो देली का तक जिसको मजबूत करना था वह मजबूत के कमजोर हो जाता इस वक्त मॉंगोर्स को एक रास्ता मिल जाता है को इंडिया में एटेक करने के लिए सोचे यह एटेक बहुत दिन सो वह लोग प्लैन कर रहा था अगर इस वक्त तक डर रहता है बलबन को इस बार का डर था कि अगर हम कुछ स्ट्रॉंग में नहीं लेंगे तो यह जो डर है ना यह एक दिन पूटेगा और यह इंडिया में इंटर करेगा हमारे किंडम को लॉस करेगा क्योंकि यह जब इंटर करेगा तो देली पर ही एटेक कर पंजाब और देली नतीजा यह हुआ कि फ्रंटियर इलाके में इसने फॉर्ट बनाने शुलू के जहां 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 जरूरी परी और इस फॉर्ट के जो किलादार बनाया इसका एक बहुत स्ट्रॉंग जेनल साथ इसका नाम तो शेर खान सुंगुर प्रॉब्लम यह रहती है कि शेर खान सुंगुर की मौत हो जाती है यह इसके बाद एक चीज बिगड़ जाता है थोड़ा सा उस देख से पहले बलबन ने कैसे अपने एड्मिस्ट्र सबसे बड़ा प्रॉब्लम आज भी था तो नॉबल फॉर्टी बलबन खुद उसका पार्ट उसको मालुम था कि अगर हमको देवरी में ठीक से राजपार्ट करना है तो हमको इस बंदगाने चाहलगान यह जो फॉर्टी जो नॉबल चालीसा है इस सिस्टम को खत्म करना प अगर्ट बर्बग हैबद खान इन लोगों को उसने मौत की काहट दा दिया तेको हो क्या इन लोगों ने अपने गुलाम को मारा था वल्बन को मौका मिल गिया बोला कि चावुक से मारो सदा दो यह इसलैमिक वे से सदा थी उसको चुचल रहा था इस सदा के चक्कर में जब हैबद खान अपने गुलाम को मारा तो उसको मरवा दिया बोला जान का बतला चाट और वो जो गुलाम मरा उसकी वाइफ के उस जमाने बीस हदार पॉइंट वीस हदार चंका जो है वो ऐसे कॉंपेंसेशन दिलवाया था यह दिनाने के सिंपल मक्स्ट था कि यह लोग या तो मर जाए या बैंक्रेप्ट हो जाए या फिर डडर जाए और बलबन के एक खड़ा और यही वह बलबन के खड़ा नहीं होगा आइसना बलबन इस चीज़ से बज़ गया तो अपने एड्मिस्टेशन पर वो पुरा जोड़ दिना शुड़ किया एक स्ट्रॉंग सिस पॉलिशी बोलते हैं इसको अगर हमको देली पे कंट्रोल करना है अपने राजपत पर कंट्रोल करना है तो हमको एक ऐसा वेपन यूज करना पड़ेगा जिसके सब चुब है तो इसने खुद को बोला कि कि I am the deputy of God on the earth कि जमीन पे खुदा का जो नाइब है वो हम है और मेरे नाम होगा नियाबत है मतलब उपर वाला का जो डेपुटी है वो जो दुनिया में काम करच करवारा है वो मेरे जरीए करवारा है हम यहां पर और इसने एक और चिस स्टार्ट किया इंट्रोड्यूस्ट सिज्दा और यह दोनों पैबो यह दोनों जो है पारशीयन कलीचरती आपने आप में बैदेखा वागा कि राजा के सामने झुक कर सलाम करते ते पहले उसको बोलते थे शजदा करना नाएक के सामने झुक जाना और जोस्यमीश चुंसरी對 कि दिखाता है कि राजा कपड़ा वगर चुमा जाए था बलबन अपने में पैड चुमा जाएगा क्यों कि इससे आपको आपको आइसास होगा कि राजा सुप्रीम है यह सिर्फ अपना कि इतना सक्त अपने अपने के बलबन कि उसने बोल जैए कि मेरे दर्बार में कोई हासेगा नहीं है तो इसको मालूम था कि अगर हम यह सब नहीं करेंगे तो हम इसी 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 ग्रूप के मिंबर ने हम इन लोग को कंट्रोल नहीं कर पाएं कि अधिये यह होता है कि अंधर से तो यह मदूट हो जाता है पो इसके के बाद यह दूसरा इंडिया के तरफ बदर करता है इस वक्ट होता क्या है कि शेल खान कि संबूर की देते जाते हैं कि इसका मुस्ट पावरफुल फॉर्ट जो इसकी जबह पर इसका एक बेटा होता है मंसूर मतलब आलबन का बेटा महमूर की मुहम्मद यह जाके उस किलाब को देख रेक करता है बट यह भी मंगोल से लड़ते हुए मारा जाता है कि इस चीज से बलबन इतना ज़्यादा सद्वा में आता है कि एक साल के बाद ही बलबन की मौत बलबन की देद के बाद पाइक टूंए तीन राजा बनते हैं एक कैकोबाद और कइमूर अपने को सिर्फ यहांत रखना है इसके बाद लास्ट रूल कर, और इसके बाद बनता है कयमूर यह 18 साल का होता है जब यह राजा बनता है लेकिन पूरा नशे में डुबा हुआ अयाज बेकार तो तीन साल का एक बच्चा रहता है जिसको सुल्तान बना जियाता है इसको रिप्लेस करता है कैमूर के जुरी हो बड़ प्रॉब्लम यह रहती है कि अड्मिस्टेशन पुरा बिगर चुका होता है मंगोल का अटेक बना हुआ है तो नतीजह यह होता है कि जो देली के अवाम देज और जो नोबल से इन लोगों ने उस वक्त का एक लीडर था जिसका नाम तर्जलाल उदिन खिल जी उसको अप्रोच करता है अप्रोच क्यों होता है कोट में चलता है दो ग्रूप सुलता कोट में चलता है तर्किश पार्टी और चलता है हिंदुस्तानी पार्टी के अचिक है हिंदुस्तानी पार्टी का जो लीडर उसका नाम बता है जलालो दिन यह क्या करता है इन दोनों को मर्डर कर देता है और इसी इवेंट को खल्जी रेवोल्यूशन कहते हैं हिस्ट्री में इन दोनों को मर्डर करके यह खुद बन जाता है सुल्तान साथ यह क्या बनता है सुल्तान और यहीं से शुलू होता है खल्जी डानिस्ट्री